बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट, आज का जो हमारा लेक्चर नंबर थ्री है वो मैं आपको बताऊंगी कि difference between permutation and combinations क्या है। Permutations भी हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, combination भी डिस्क्राइब कर चुके हैं। हमने इनका थोड़ा बहुत डिफरेंस भी पढ़ा है कि जी permutation में आपके पास क्या होता है कि आपको ऑर्डर गिवन होता है, ऑर्डर नेसेसरी होता है, और combination में आप ऑर्डर डज not matter होता है। अब यही डिफरेंस हम डिस्कस करते हैं इस वीडियो में। मैंने सेपरेट करके लिख दिया कि permutations क्या है, combinations क्या है। मैं ज़रा साइड पे हो जाती हूँ ताकि आप लोग क्लियरली एक चीज़ को देख सको, जज कर सको और आपको पता चल सके कि इनमें डिफरेंस हमारे पास क्या होता है। अच्छा स्टूडेंट, जो कल हमने पढ़ा था permutation, उसमें हम कहते थे an arrangement of all और some of the sets of objects in a definite order is called a permutation. कि जब आपके पास चीज़ें जो हैं वो एक डेफिनेट फॉर्म में, ऑर्डर में गिवन होती है, that is called the permutation. अगर वो आपको as a form of the groups में गिवन है and order does not matter है, then it's link with the combination. अब यहाँ हमारे पास फर्स्ट नंबर क्या है, हम कहते हैं the number of ways to arrange things, the number of ways to arrange things. First of all आपके पास permutations क्या है कि आपको अरेंजिंग में गिवन होंगी चीज़ें। जैसे कि आप कहते हो, इसी की मैं आपको एग्जांपल देती हूँ कि अगर आपको एग्जाम्पल गिवन हो कि आपने permutations के लिए क्या करना है और इसको कैसे डिस्कस करना है, हम कहते हैं कि in how many ways can six different books be arrange on a shelf. ठीक है, अब वर्ड आ गया अरेंज। हमने क्या कहा है कि अब जो सिक्स बुक्स हैं वो अरेंज ऑन द शेल्फ हैं, तो उसको आप कैसे सॉल्व करोगे? तो it's mean कि आपके पास जो अरेंजमेंट का वर्ड आ गया ना कि आप चीज़ों को अरेंज करके लिखे, वो आपके पास आ जाती है permutation. इसी तरह आप combinations के लिए भी डिफरेंट वैल्यूज़ ले रहे होते हो जिसमें हम इसको डिस्कस कर रहे होते हैं। अच्छा स्टूडेंट, अक्सर आपके पास permutations uh, को अगर मैं डिस्कस करूं तो permutations में ये होता है कि आपको कलरिंग भी डिस्कस होती है कि ब्लैक रेफ्रिजरेटर्स है या वाइट रेफ्रिजरेटर्स है, आपने कौन से रेफ्रिजरेटर्स को या फ्रीजर्स को आपने सेलेक्ट करना है। तो ये तमाम चीज़ें जाती हैं permutation में, जहाँ आपको एक full arrangement of the data given दे दिया जाता है, ऑब्जेक्ट्स अरेंज फॉर्म में दे दिया। Combinations में आपके पास क्या होता है कि the number of ways to choose things, ठीक है, कि आपके पास क्या होता है कि बस ओनली आपने कम कंबाइन करना है चीज़ों को, एक ग्रुप्स में कंबाइन करना है, उसमें कोई आपको अरेंजमेंट नहीं गिवन होगी। तो जो combination होता है वो कंबाइन से निकला है कि आपने the number of ways to choose the things, के बस आपने चीज़ें जितनी आपको ऑब्जेक्ट्स कहेंगे आपने वो चूज़ करनी, इसमें अरेंजमेंट का कोई जो है दखल नहीं होगा। यही चीज़ आपको अगेन नेक्स्ट पॉइंट में दे रही है कि ऑर्डर मैटर करता है इन द permutation फॉर्म में। अगर permutation and then order matter, और combination में ऑर्डर डज नॉट मैटर, कि ऑर्डर मैटर नहीं करता। इसी तरह हमारे पास permutation में क्या होता है कि these are for list होते हैं, these are for list and these are for the groups. Groups क्या होते हैं, ग्रुप्स में आपके पास अरेंजमेंट नहीं होती, आप बस चीज़ों को इकट्ठा करते हो और आपने बताना होता है कि आपके पास टोटल कितनी combination है या कितना कितनी ऑब्जेक्ट्स का, कितने ऑब्जेक्ट्स का ग्रुप्स है।
लिस्ट में आप क्या होता है कि लिस्ट सिर्फ ग्रुप्स नहीं होता, लिस्ट में आपके पास सिर्फ ऑब्जेक्ट्स नहीं होते, बल्कि लिस्ट में आप उन चीज़ों को पहले अरेंज करते हो, then you convert into the list. इसी तरह permutation का फार्मूला ये होता है, combination और permutation के फार्मूलाज में ये आर factorial का फ़र्क है। और factorial आपको पता है कि आपने कैसे ओपन करना, अगर आपको चीज़ें गिवन है पहले तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपने देखना है कि ये permutation से रिलेट कर या combination से, फिर आपने इनको फार्मूलाज में पुट करना है। देन हम क्या कहते हैं कि arranging people, digits, number, alphabets, letters and colour, ये तमाम वो ऑब्जेक्ट्स हैं जो कि आपके पास अरेंजिंग फॉर्म में आपको मेजॉरिटी जो है वो permutation में मिलेंगे। और combination आपके पास क्या होता है कि सिलेक्शन ऑफ मेन्यूज है, फूड्स है, क्लॉथ्स है, सब्जेक्ट एंड मतलब कंबाइन कर रहे हैं चीज़ों में, उसमें कोई ऑर्डर गिवन नहीं है। अच्छा, इसमें combination में एक एग्जाम्पल आती है जो कि मुझे बड़ी इंपॉर्टेंट लगती है और वो आपके अक्सर काफ़ी एग्जाम्स में भी आ रही होती है, तो मैं उसको डिस्कस करना चाहूँगी। स्टूडेंट्स आपके पास अक्सर वर्ड आ जाता है statistics, यूँ आपके पास एग्जाम में गिवन होते हैं या आपका वर्ड statistics गिवन होता है और वो कहते हैं कि आपने हाउ मेनी पॉसिबल, आपके पास आ जाता है how many possible permutation can be form from the word statistics, ठीक है। अब आपको वो कहते हैं कि statistics है, आपने इसको फाइंड करना है, ठीक है। वो कहते हैं how many permutation, it's mean अब आपने permutation फाइंड करनी है बट ऑर्डर देना है, ऑर्डर आपके पास गिवन होना चाहिए। ये फॉर द permutations के लिए मैं आपको बता रही हूँ, इसके लिए आपको लिंक कर रही हूँ कि आपके पास statistics का वर्ड आ जाता है और अक्सर कह दिया जाता है कि find the permutations in the word of statistic. अब permutations का ऑर्डर है, एस कितनी बार आया आपके पास, वन टू थ्री, थ्री टाइम आया है। इसी तरह टी कितनी टाइम आया है, टी भी थ्री टाइम आया है। बाकी हमारे पास ए कितनी टाइम आया है, ओनली वन टाइम आया है, ए हमारे पास ओनली वन टाइम आ रहा है। देन आई टू टाइम आया है, आई जो हमारे पास है इट्स टू टाइम है। देन हमारे पास क्या आ जाता है, सी आ जाता है जो कि ओनली वन टाइम है। अब ये हमारे पास सारे factorial हैं, ठीक है, कि हमारे पास यही मतलब होता है ना, थ्री factorial का मतलब है थ्री टू वन, मतलब वन टू थ्री आपके पास ये थ्री टाइम आया, वन टू थ्री आपके पास एस जो है। अब आपने इस टोटल डिजिट्स कितने आपके पास देखें, आपके पास total digit one two three four five six seven eight nine ten, आपके पास टोटल टेन है। इट्स मीन अब आपने जो permutation अप्लाई करनी है ना वो आपके पास क्या हो जाएगा, टेन factorial, एंड आपके पास कितनी पॉसिबिलिटीज़ आई हैं, three factorial, three factorial, one factorial, two factorial, one factorial. जब आप इसे ओपन करोगे, सॉल्व करोगे, तो जो आपके पास आंसर आएगा वो आपके पास क्या आ जाएगा, आपके पास जी आंसर आएगा फिफ्टी एंड फोर हंड्रेड। तो इट्स मीन आपने अपनी permutation जो है वो सॉल्व कर ली। अब permutation हमें क्यों पता चला, एक तो उन्होंने हमें डिस्कस भी, ये ज़रा एग्जांपल इंपॉर्टेंट थी और बहुत बड़ी एग्जाम में ही तभी मैंने इसको रिपीट की है। स्टूडेंट हम वो कहते हैं how many possible permutation can be formed from the word statistic. अगर वो permutation ना भी कहते तो अगर वो डिजिट्स का कह रहे हैं कि in the form of the find करनी है आपने, तो वैसे तो आपको permutation उन्होंने आ, आ, लिख दिया है साथ, लेकिन अगर ना भी लिखते और आप अरेंजमेंट ऑफ द डिजिट्स कर रहे हो, इट्स मीन आप ऑर्डर मैटर कर रहे हैं, ठीक है। When order is matter you use the permutation and when order does not matter we have only the groups of the objects, then we use the combination. Then हम क्या करते हैं, combination को यूज करते हैं। That is the difference between the permutation and combination. ये स्टूडेंट आपके पास बेसिक डिफरेंस है जो कि आप अपने माइंड में रखें, क्योंकि permutation एंड combination के अगर क्वेश्चन आ भी जाते हैं तो आपको पता हो कि हमने इसे सॉल्व कैसे करना है। आई होप स्टूडेंट आपको इस वीडियो की समझ आई होगी। आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह।